हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, नॉलेज फॉर लाइफ ग्रुप में आपका हार्दिक स्वागत है। वेलकम. तो दोस्तों, आज हम चर्चा कर रहे हैं एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो की, जो कि आपके संबंधित है आयकर गणना प्रपत्र, INCOME TAX CALCULATION एक सर्टिफिकेट है, इसकी हम बात कर रहे हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि अभी तक यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें और थोड़ा हमको मोटिवेशन मिले इसके लिए चैनल को लाइक करें। तो बिना कोई समय गवाए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यह है आपके आयकर गणना प्रपत्र, INCOME TAX प्रपत्र, INCOME TAX certificate, INCOME TAX PROFORMA। इसमें दोस्तों यह जो हम INCOME TAX भर रहे हैं, चाहे वो 2019-20 का भरिए, चाहे वो 2020-21 का भरिए, या वर्तमान में इस साल हम 2021-22 का भर रहे हैं। तो इसमें दोस्तों यह कर निर्धारण जो वर्ष का मतलब होता है असेसमेंट ईयर। असेसमेंट ईयर का मतलब होता है दोस्तों कि जब हमारा यह वर्ष कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद में ही हम इसका निर्धारण करेंगे, आईटीआर भरेंगे। तो इसीलिए असेसमेंट मतलब कर का निर्धारण पूरा हो गया है, उसके बाद में जो वर्ष है वो 2020-21। अर्थात कहने का अर्थ ये है दोस्तों, 2021-22 का यदि आप भरोगे तो असेसमेंट जो ईयर है वो 2023-24 कहलाए, सॉरी 2022-23 कहलाता है। क्या कहलाएगा दोस्तों? 2022-23। 2021-22 का यदि हम भरते हैं तो कहने का अर्थ ये है कि एक साल आगे चलता है यह असेसमेंट ईयर। तो टैक्स की गणना के लिए दोस्तों हम यहाँ जो मुख्य बातें लेते हैं वो यही है कि टैक्स का जो निर्धारण आपके होता है वो पैन नंबर के आधार पर होता है। सबसे पहले इसमें आजकल तो इसका पूरा का पूरा एक्सेल सीट आने लग गई, काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर आने लग गए दोस्तों, उसमें आप यह फीड कर दो और ऑटोमेटिक यह पूरा का पूरा कैलकुलेट कर देता है।
परंतु दोस्तों मैं यह कहना चाहूँगा कि कैलकुलेशन और फीडिंग करना एक अलग बात है, आपको यह चीज़ें समझ में आनी चाहिए कि एक्चुअल में इसमें है क्या। तो सबसे पहले दोस्तों इसमें कर्मचारी का नाम है, जो भी कार्मिक है, जो भी एम्प्लॉई है, और उसकी 19-20 में जो कुल वेतन है कर योग्य सुविधाओं सहित, जितनी भी कर योग्य सुविधाएँ हैं उनके साथ में जितनी भी मूल्य है वो दोस्तों हम यहाँ इस दो नंबर कॉलम में भरते हैं। किसमें भरेंगे दोस्तों? इस दो नंबर कॉलम में भरते हैं। ठीक है। तीसरा जो है वो गृह कर किराया है। जो भी आप कहीं किराए पर रह रहे हैं स्कूल से दूर, है ना, स्कूल के नज़दीक और घर से दूर, स्कूल के तो नज़दीक हैं और घर से दूर रह रहे हो, तो जो किराया है वो टेन थर्टीन ए के अंतर्गत धारा दस चौदह के अंतर्गत अन्य जो भत्ते हैं उससे यह कर मुक्त है। तो यह दोस्तों तीन नंबर कॉलम में लिखा जाता है। ठीक है, यह कहाँ लिखा जाएगा दोस्तों? तीन नंबर कॉलम में लिखा जाता है। फिर हम दोस्तों इसके अंदर करते क्या हैं, इसमें जो आपके शेष जो बचता है रिमेन, दो में से हम तीन घटा देते हैं। तो कहले का तो इसमें जो कुल आपके ग्रोस जो सैलरी है उस ग्रोस सैलरी में, ग्रोस सैलरी में जो भी आप एच आर ए की छूट लेते हो, गृह किराया जो भी आप लेते हो, हाउस रेंट लेते हो, वो इसमें से माइनस कर देंगे। ठीक है दोस्तों। फिर उसके बाद में यह स्टैंडर्ड डिडक्शन है जिसमें आपको अधिकतम पचास हज़ार रुपये की छूट दी जाती है। धारा जो है सेक्शन, सेक्शन सिक्सटीन आई ए के तहत यह माना जाता है। ठीक है। फिर मनोरंजन भत्ता है धारा सिक्सटीन सेकंड के तहत, उसके अंतर्गत। तो ये स्टैंडर्ड डिडक्शन दोस्तों लगभग सभी यूज में लेते हैं। व्यवसाय कर भत्ता सिक्सटीन थर्ड के तहत है। तो ये आपके जो डिडक्शन है ये पाँच वाला पॉइंट है, तो जो चार वाला पॉइंट है उसमें से हम यह फिर से ऐड करके और घटा देते हैं। तो कहने का अर्थ ये है कि जो ग्रोस सैलरी है उसमें आप हाउस रेंट और प्लस ये जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है, ठीक है, प्लस मनोरंजन जो भत्ता है वो वाला, प्लस मनोरंजन यानी एंटरटेनमेंट और व्यवसायी यानी कि आपके जो भी हम कुछ काम करते हैं व्यवसाय के रूप में, है ना, एम्प्लॉय एम्प्लॉयमेंट के रूप में जो भी हम करते हैं वो टैक्स है, तो वो सारा का सारा इसमें घटता जाता है। फिर उसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट है आपके गृह संपत्ति से आय। यदि स्वयं यूज में नहीं ले रहे हो तो आप किराए का जो 30% है वह घटाइए। साथ ही साथ जो गृह ऋण है उस पर भी ब्याज हम, हमको छूट मिलती है, जो जिसको हम होम लोन बोलते हैं, होम लोन, तो उस होम लोन पर जो छूट मिलती है वो इस गृह ऋण पर आ जाता है। प्राप्त किराया जो है उस पर गृह कर है, ठीक है, जो भी हम किराया लेते हैं और उस पर भी हमें यह गृह कर मिलता है। तो इस तरह से यह जो गृह ऋण पर ब्याज है, जिसने होम लोन ले रखा है, ये छूट ले लेते हैं, ये भी इस तरह से ऊपर वाले में से घट जाती है। और अन्य कोई आय है दोस्तों वो यहाँ लिख देंगे। फिर उसके बाद में दोस्तों ये कटौतियाँ हैं जो कि आपके ये अस्सी सी, अस्सी सी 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 और अस्सी सी सी डी, ये जो तीन प्रकार की धाराएँ हैं, अस्सी सी, अस्सी सी सी सी, ट्रिपल सी और अस्सी सी सी डी वन। इसमें दोस्तों कौन कौन सी हैं? एस आई है, राज्य बीमा, एल आई सी है, जीवन बीमा प्रीमियम, राष्ट्रीय बचत पत्र एन एस सी है, लोक भविष्य निधि पी पी एफ है, राष्ट्रीय बचत स्कीम एन एस एस है, सामान्य प्रावधायी निधि जिसको हम कह देते हैं दोस्तों जी पी एफ है, ठीक है, और सामूहिक बीमा प्रीमियम ग्रोस इंश्योरेंस है, यू एल आई पी या वार्षिक प्लान होता है, यू एल आई पी का भी हम छूट ले सकते हैं। गृह ऋण की जो किस्त हम देते हैं वो भी इसमें छूट में आती है। सुकन्या समृद्धि योजना है, उसमें जो जमा राशि है वो भी इसमें आपके छूट में आती है। सरकार पेंशन में अंशदान जो योजना है अधिकतम वेतन का कितना है दोस्तों? दस परसेंट, जिसको अस्सी सी सी डी वन में आता है ये, ठीक है, जो भी सरकार पेंशन योजना है। ठीक इसी प्रकार पेंशन प्लान हेतु अंशदान धारा आपके अस्सी ट्रिपल सी में आता है, पेंशन प्लान हेतु अंशदान धारा। ऐसे ही राष्ट्रीय बचत पत्र पर अदत्त ब्याज, tuition fees, equity link saving और जो वार्षिकी स्थगित है, डिफर्ड एनुइटी है, ये भी हम मानते हैं, पीएलआई है और अन्य जमा राशि जो अस्सी सी के अंतर्गत, तो अस्सी सी, अस्सी ट्रिपल सी पेंशन प्लान वाला होता है और अस्सी सी सी डी वन सरकार द्वारा। तो दोस्तों ये सारा का सारा मिला के, चाहे ये दो लाख हो, चाहे ये एक लाख साठ हज़ार हो, ठीक है, चाहे दो लाख हो, ये छूट हमको कितने की मिलेगी? केवल और केवल डेढ़ लाख की ही मिलती है, ठीक है, उससे ज़्यादा हमें यह छूट नहीं मिलती है। फिर हमको अस्सी सी सी डी टू होता है नियोक्ता द्वारा पेंशन अंशदान की राशि, जो अधिकतम वेतन का दस परसेंट पृथक से छूट होती है। तो दोस्तों ये ऊपर अस्सी सी सी डी वन था और फिर ये आपके अस्सी सी सी डी टू जो नियोक्ता द्वारा पेंशन अंशदान की राशि है, ये सरकार काटती है ऊपर वाला, और ये जो नीचे वाला है ये हमारे द्वारा जोड़ा जाता है। हालांकि लाभ एक का ही मिलता है क्योंकि ये ऊपर शुरू में जुड़ जाता है फिर घट जाता है, इसीलिए इसका कोई ज़्यादा रोल नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट है आपके अस्सी सी सी डी वन बी, इसमें नवीन पेंशन योजना है, उसमें अतिरिक्त जो कोई आप अंशदान करते हो, अधिकतम पचास हज़ार रुपये का अंशदान किया गया है ऐसा मानते हैं, तो ये भी छूट ले लेते हैं, ठीक है दोस्तों। इसी प्रकार ये अन्य कटौतियां हैं, धारा अस्सी डी चिकित्सा बीमा प्रीमियम और स्वयं और पत्नी और बच्चों के लिए पच्चीस हज़ार है, माता पिता के लिए भी पच्चीस हज़ार, सीनियर सिटीज़न पाँच हज़ार है। धारा अस्सी डी डी विकलांग आश्रितों के लिए है और धारा अस्सी डी डी बी विशिष्ट रोगों के उपचार के लिए है, अस्सी ई उच्च शिक्षा के लिए है, अस्सी जी धार्मिक संस्थाओं में दान के लिए है, क श्रेणी में सौ परसेंट, ख में पचास परसेंट, अस्सी यू स्थायी रूप से आर्थिक समर्थ है, ठीक है। और इसी प्रकार धारा टीटीए बचत खाते में ब्याज की अधिकतम छूट दस हज़ार रुपये है और टीटीबी वरिष्ठ नागरिकों के लिए यह पचास हज़ार रुपये है। इस प्रकार से यह हम लेते हैं। अस्सी जी जी ए अनुमोदक वैज्ञानिक सामाजिक ग्रामीण विकास हेतु दान होता है। तो दोस्तों ये अन्य प्रकार की कटौतियां हैं, अस्सी डी, अस्सी डबल डी, अस्सी डी बी, अस्सी ई, अस्सी जी, अस्सी यू, अस्सी टी टी ए, अस्सी टी टी बी और अस्सी जी जी ए। तो ये सारी की सारी कटौतियां जो हैं ग्यारह और बारह पॉइंट में जोड़ लेंगे और दस में से जो ये तेरहवा पॉइंट अब बन गया है इसमें से यह घटा देते हैं। तो इस तरह से दोस्तों यह आपके आ जाती है। फिर उसके बाद में हम टैक्स की बात करें तो ढाई लाख तक कोई टैक्स नहीं है। ढाई लाख से पाँच लाख तक आपको पाँच परसेंट टैक्स जो है वो लगता है और पाँच लाख से दस लाख तक की जब आपके पास आय बचती है टैक्स वाली तो दोस्तों उसके ऊपर बीस परसेंट टैक्स लगेगा। ये थोड़ा ज़्यादा है। दस लाख से अधिक हो तो तीस परसेंट टैक्स लगेगा। वरिष्ठ नागरिकों के लिए तीन लाख तक छूट है, फिर तीन से पाँच, पाँच परसेंट, बीस परसेंट और तीस परसेंट। तो वरिष्ठ नागरिकों को भी नहीं छोड़ा है। अस्सी परसेंट, अस्सी वर्ष से अधिक आयु है तो भी पाँच लाख से दस लाख वाले में बीस परसेंट जो है वो डाला गया है। तो ये दोस्तों काफ़ी ज़्यादा होता है टैक्स के लिए। ठीक इसी प्रकार नेक्स्ट हम बात करें तो छूट धारा सत्यासी ए ढाई लाख से पाँच लाख तक है, उसमें दोस्तों यह है बारह हज़ार पाँच सौ तक की छूट मिल जाएगी। सत्यासी ए के अंतर्गत ढाई लाख से पाँच लाख तक के कर योग्य आय पर आयकर की छूट हो जाती है। शिक्षा उपकर दो परसेंट और उच्च शिक्षा पर दोस्तों दो परसेंट, यानी कि टोटल कितने हो गए हमारे चार परसेंट। तो ये शिक्षा के लिए चार परसेंट हमको और टैक्स देना पड़ेगा। तो दोस्तों इस तरह से ये भी टैक्स हमें देना पड़ता है। तो आप इसमें यह देख सकते हो कि आयकर की गणना करने के लिए सोलहवें पॉइंट में ही योग करके और दो तीन चार और ये तीन और चार को हम इसके अंदर जोड़ेंगे। तो इस तरह से दोस्तों फिर उसके बाद में जो भी आप सितंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी टीडीएस काटते हो वो इसमें लिखते जाते हैं। सितंबर तक एक बार, दिसंबर तक एक बार, जनवरी तक और फरवरी तक ये कॉलम डाले गए हैं। टीडीएस जो भी टैक्स कटौती है वो यहाँ कॉलम लिख देते हैं, यहाँ कार्मिक साइन कर देता है।
तो इस तरह से मोटा मोटा दोस्तों आपके यह पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा कि ग्रॉस शुरू में जो आपकी सैलरी है उसके अंदर एच आर ए कम हो जाएगा, उसमें स्टैंडर्ड डिडक्शन कम हो जाएगा, उसमें गृह ऋण पर ब्याज कम हो जाएगा, उसमें ये जो डेढ़ लाख की आपको छूट मिलती है यह कम हो जाएगा, उसमें आप जो अधिकतम अंशदान पचास हज़ार रुपये जो अस्सी C C D one B में यदि करवाते हो तो यह भी कम हो जाएगा। आपने कहीं धर्मार्थ में पैसा दिया, जैसे पिछली बार कोरोना काल में हुआ था, तो वो अस्सी जी में ज़्यादातर काम में लेते हैं। क श्रेणी सौ परसेंट और श्रेणी ख पचास परसेंट यूज में ले लेते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद में दोस्तों टैक्स का ये कैलकुलेशन है, चार परसेंट टैक्स आपके शिक्षा पर देना पड़ता है और ढाई लाख से पाँच लाख तक तो छूट है, लेकिन पाँच लाख से ऊपर यदि आपकी जो टैक्सेबल इनकम आ जाती है तो उसमें बम्पर बीस लाख बीस परसेंट जो इंटरेस्ट देना पड़ता है, और वो बीस परसेंट चाहे वो अस्सी का हो चाहे वो वरिष्ठ नागरिक हो, इनमें किसी प्रकार की कोई छूट नहीं है। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वॉच भी कर ही रहे हो। और दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग. स्वस्थ रहिए और टेंशन फ्री रहिए।